बिहार के पूर्वी चंपारण जिले में 12 साल की एक किशोरी से सामूहिक बलात्कार कर हत्या करने का मामला सामने आया है। टाइम्स नाउ की रिपोर्ट के अनुसार आरोप है कि साक्ष्यों को मिटाने के लिए बच्ची की हत्या के बाद उसके शव को जला दिया गया। इस घटना का एक वीडियो सामने आया है, जिसमें आरोपियों को पीड़िता का शव जलाते देखा जा सकता है। इस वीडियो में पीड़िता की मां को अपनी बेटी के लिए रोते भी देखा जा सकता है।
वही तरी हेने से लगाऊ।
मामले में लापरवाही के आरोप में SHO को निलंबित कर दिया गया है। बता दें कि 21 जनवरी को 12 साल की बच्ची का उस समय चार लोगों ने कथित बलात्कार किया जब वह घर पर अकेली थी। पीड़िता NEPAL के बरबडिया की रहने वाली थी और अपने पिता के साथ यहां रहती थी। उसके पिता एक स्थानीय बाजार में चौकीदार के तौर पर काम करते हैं। पीड़िता के पिता को कथित तौर पर आरोपियों ने धमकी भी दी कि अगर उन्होंने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई तो उन्हें इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। इस संबंध में एक ऑडियो क्लिप भी वायरल हुई है, जिसमें कुंडवा चैनपुर थाने के SHO संजीव रंजन को आरोपियों से यह कहते हुए सुना जा सकता है कि वे सबूत मिटाने के लिए पीड़िता के शव को नष्ट कर दें।
आ कोशिश कर दिन में होई नु तो फिर पूरा पूरा गांव एत मोहल्ला आ हम बड़ी आ बड़ी सबसे बड़का दिक्कत है कि बड़ी पदाधिकारी भी हमरा पर चढ़ जाए कि बाजार के बात है तुम रात में क्यों नहीं बताया?
हम्म हम्म। जी जी। जी।
तो अगर ओकरा कहे के बात तो रात में कहो हम रात में बड़ी पदाधिकारी के बोल देंगे सर ऐसे बात है।
हम्म।
आ नहीं तो उसको दाह संस्कार करा तो लकड़ी कहीं से भेजवा दो लोग समझ गए लोग।
हम्म। वो हो जाएगा लकड़ी होना।
आ ओकरा से कहिए कि अपन जाके दाह संस्कार तू लोग कर लो लोग कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म।
SHO रंजन एक स्थानीय नेता रमेश शाह से कहते सुनाई दे रहे हैं कि वे पीड़िता के परिवार के पुलिस तक पहुंचने से पहले ही पीड़िता के शव को नष्ट कर दें। हालांकि 3 फरवरी को पीड़िता के पिता ने मोतिहारी के सब डिविजनल पुलिस अधिकारी के पास एफआईआर दर्ज कराई। इस बीच पूर्वी चंपारण के एसपी नवीन चंद्रा झा ने कहा, बलात्कार और हत्या के मामले में चार लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है, जबकि सात लोगों के खिलाफ सबूतों को नष्ट करने के आरोप में मामला दर्ज किया गया है। इन सात में से दो लोगों को गिरफ्तार भी किया जा चुका है। पुलिस ने एफआईआर दर्ज करने में देरी और अपराध का पता चलने के बाद भी शव का पोस्टमार्टम नहीं कराने के लिए SHO को सस्पेंड कर दिया है। इस बीच आरोपियों का परिवार एसपी से मिला और जमीनी विवाद में उनके घर के लोगों को मामले में फंसाने का आरोप लगाया। वहीं घटना की जांच के लिए विशेष जांच टीम एसआईटी का गठन किया गया है। एसपी ने मामले की गंभीरता को देखते हुए एफएसएल यानी फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी की टीम को तलब किया है। एसपी ने बताया कि एफएसएल की टीम वैज्ञानिक तरीके से मामले की जांच करेगी और साक्ष्य जुटाएगी।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें।